सब्सक्राइब कीजिए hashtag Hindi YouTube channel को और दबाइए बेल आइकॉन को ताकि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले।
कहते हैं जिसकी रक्षा भोलेनाथ करें उसको कौन मारे, लेकिन फिर भी भारतीय आर्मी देशवासियों की जान भोलेनाथ के हाथ में नहीं छोड़ना चाहती। अमरनाथ यात्रियों पर फिदायीन हमले की खबर मिलने के बाद एनएसजी के कमांडो को अमरनाथ भेज दिया गया है। वहीं श्रीनगर एयरपोर्ट की सुरक्षा की जिम्मेदारी भी उन्हीं कमांडो को दी गई है। जम्मू-कश्मीर में सरकार गिरने के बाद राज्यपाल ने आतंकवादियों के खिलाफ ऑपरेशन ऑल आउट शुरू किया हुआ है। अमरनाथ यात्रा से पहले खुफिया रिपोर्ट मिली है कि आतंकी अमरनाथ यात्रा रूट पर फिदायीन हमला कर सकते हैं। आतंकियों की किसी भी हिमाकत का जवाब देने के लिए श्रीनगर में एनएसजी के ब्लैक कैट कमांडो तैनात किए गए हैं। यह कमांडो किसी भी स्थिति से निपटने के लिए पूरी तरह से तैयार है। वहीं जम्मू कश्मीर पुलिस के डीजीपी विक्टर और सीआरपीएफ के आईजी ने सुरक्षा और प्रशासनिक इंतजामों का जायजा लिया है। वहीं खुफिया एजेंसियों ने बड़े हमले की चेतावनी जारी की है। रिपोर्ट के मुताबिक आतंकी अमरनाथ यात्रा के श्रद्धालुओं को निशाना बनाकर कार बम से हमला कर सकते हैं। रिपोर्ट के अनुसार श्रद्धालुओं को निशाना बनाने के लिए पाक खुफिया एजेंसी आईएसआई ने बड़ी संख्या में लश्कर और जैश के आतंकियों को पाक अधिकृत कश्मीर के लॉन्च पैड पर एकत्र किया है। सुरक्षा बलों से उच्च स्तरीय सतर्कता और तालमेल बनाए रखने को कहा गया है। गौरतलब है कि जम्मू कश्मीर में भारतीय सेना के जवान औरंगजेब की हत्या करने वाले शख्स को 21 लाख रुपए का इनाम मिलेगा। यह ऐलान बीजेपी सांसद प्रवेश साहिब और विधायक मनजिंदर सिरसा के नाम से ट्विटर पर किया है। उन्होंने लिखा, औरंगजेब के हत्यारों को मारने वालों को 21 लाख रुपए का इनाम दिया जाएगा। औरंगजेब इंडियन आर्मी के राष्ट्रीय राइफल में तैनात थे और वे हिजबुल कमांडर टाइगर का एनकाउंटर करने वाली टीम में भी थे। दोस्तों, इस वीडियो पर आपकी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और ऐसे ही लेटेस्ट अप्डेट्स पाते रहने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।